हेलो दोस्तों, YouNEXT में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे JPSC के बारे में, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन। तो आप सबको बता दें कि JPSC का जो है नोटिफिकेशन आ चुका है, जिसका कि आप लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। तो आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे सारी चीज़ों को डिटेल से। तो आप सबको बता दें यहाँ सीटों की संख्या भी बहुत अच्छी खासी है, क्योंकि चार साल का जो है विज्ञापन एक ही साथ निकाला गया है। आप यहाँ देख सकते हैं दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस, इन चार सालों का जो है विज्ञापन एक साथ निकाला गया है और इस वजह से सीटों की संख्या बहुत अच्छी है और यहाँ बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट भी हैं। और आप सब जो भी अभ्यर्थी bpsc की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, उन सब के लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है, क्योंकि यहाँ पे अच्छी खासी सीटें हैं और आप सब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं सारी चीज़ों को डिटेल में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ देखेंगे जो इसकी वैकेंसी ये जो आई है, इसमें डेट क्या है, जो इम्पोर्टेंट डेट है वो हम सबसे पहले यहाँ देख लेंगे। तो आपका जो फॉर्म भरना है वो स्टार्ट होगा पंद्रह तारीख से। आप इसका नोटिफिकेशन आ गया है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से जा कर के आप यहाँ पर W W W dot J P S C dot G O V dot in पर देख सकते हैं सारी चीज़ों को, वहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख लीजिए फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है आपका वो है पंद्रह मार्च, पंद्रह फरवरी से स्टार्ट होगा और पंद्रह मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि जो है वो सोलह मार्च है और प्रारंभिक परीक्षा की संभावित तिथि, ये जो इम्पोर्टेंट है नोट करने वाली बात जो कि आपको माइंड में रखना है, दो पाँच दो हज़ार इक्कीस। तो आप ये देख सकते हैं दो मई को जो है आपका प्री एग्जाम होगा, टाइम बहुत कम है। और जो आपका मेन एग्जाम है वो है फोर्थ वीक सितंबर, फोर्थ सितंबर के लास्ट वीक में ये एग्ज़ाम होगा। तो आप ये देखिए प्री एग्ज़ाम आपका दो मई में होगा और मेंस एग्ज़ाम जो है इसका सितंबर में होगा। तो यहाँ पे तो ये हो गई डेट की बात। अब हम चलिए पूरे नोटिफिकेशन को डिटेल में देखते हैं, जिसमें कि आपका सारा चीज़ दिया हुआ है। सारी चीज़ों को हम यहाँ डिटेल में एक एक करके देख लेते हैं। तो ये है, देख लीजिए आप यहाँ पे ऑफिशियल जो है इसका नोटिफिकेशन, जिसमें सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे सीटों की संख्या। तो आप ये देखिए टोटल जो पोस्ट है यहाँ पर वो है दो सौ बावन, दो सौ बावन सीटों की संख्या, जो कि एग्जाम के टाइम तक या फिर जो रिजल्ट आएगा उस वहाँ तक बढ़ भी सकती है। फिलहाल जितने का अधियाचन प्राप्त हो चुका है उतनी सीटों पे यहाँ वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट है जो कि अभी आप देख रहे हैं bpsc और यूपीपीसीएस में भी नहीं आया है एसडीएम वगैरह का पोस्ट। लेकिन यहाँ आप देखिए उप समाहर्ता के चौवालीस पोस्ट हैं, पुलिस अधिक उपाधीक्षक के चालीस पोस्ट है, जिला समादेष्टा के सोलह, कारा अधीक्षक के दो, तो इसी तरह आप ये देख लीजिए, सहायक नगर आयुक्त कार्यपालक पदाधिकारी के पैंसठ पोस्ट है, झारखंड शिक्षा सेवा वर्ग के इकतालीस पोस्ट है। तो आपने देख लिया इस तरह से सीटों की संख्या जो टोटल दो सौ बावन है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए जानना। तो और ये बढ़ भी सकती है। अब हम आगे बढ़ते हैं ग्रेड पे, तो आप सबको पता ही है। अब शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो यहाँ पर वही है शैक्षणिक योग्यता जो आपका ग्रेजुएशन। और अब हम बात करेंगे एज लिमिट की। तो एज लिमिट जो है यहाँ पर आप ये देख लीजिए, यहाँ जो एज लिमिट है इनका इन्होंने किया है न्यूनतम उम्र की गणना की तिथि एक तीन दो हज़ार इक्कीस एवं अधिकतम उम्र गणना की तिथि जो है एक आठ दो हज़ार सोलह के आधार पर की जाएगी। तो यहाँ जो है आपका उम्र सीमा दिया हुआ है, मिनिमम आपका इक्कीस साल होना चाहिए और मैक्सिमम पैंतीस साल। तो यहाँ पर जो है इन्होंने मैक्सिमम पैंतीस साल रखा है, जो कि आप ये देख सकते हैं। बाकी तो पता ही है जो कैटेगरी वाले होते हैं उनका ज़्यादा है। आप ये देख लीजिए, जनरल के लिए इक्कीस साल मिनिमम और मैक्सिमम पैंतीस साल। अब हम आगे बढ़ते हैं, जो इम्पोर्टेंट जितने भी टॉपिक्स है आपको मैं बता दूं, ये देख लीजिए नंबर ऑफ अटैम्प्ट्स है यहाँ पर, there shall be no limitation. Number of attempt की यहाँ पे कोई वो नहीं है, कोई प्रावधान नहीं है नंबर ऑफ अटैम्प्ट का। अब हम आगे बढ़ते हैं, बाकी चीज़ों को देख लेते हैं। अब है जो सबसे इम्पॉर्टेंट वो है आपका Exam Pattern, वहाँ पे प्लान ऑफ एग्जामिनेशन, तो वही है यहाँ पे आपका प्री एग्जाम होगा। प्री एग्जाम जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। फिर आपका कम यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये मेन एग्जाम होगा और फिर आपका इंटरव्यू होगा। तो प्लान ऑफ एग्जामिनेशन तो उसी तरह का है जिस तरह से बाकी सबके होते हैं, सारे के सारे पीएससी के होते हैं। तो आप फिर हम देख लेते हैं जो पीसीएस एग्जाम वाले जो bpsc और यूपीपीसीएस में है। अब हम देख लेंगे प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो है आपका, the examination shall comprise of two compulsory papers of 200 marks each, namely general studies one और जनरल स्टडीज टू। आपके दो पेपर होंगे और यहाँ पर 200 नंबर के होंगे। तो आप ये देख लीजिए, all questions of compulsory papers will be of objective type और यहाँ पे है दो घंटा आपका जो है ड्यूरेशन रहेगा और पेपर जो है आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। और यहाँ पे एक चीज़ दिया हुआ है, जो आपका प्री एग्जाम होगा, प्री से मेंस में वो पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को बुलाएंगे। इसका मतलब है टोटल सीटों की संख्या आपने देखा है कि वो लगभग तीन सौ है, तो उस हिसाब से आप अनुमान लगा लीजिए यहाँ पे लगभग चार हज़ार अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा मेन एग्जाम लिखने के लिए। फिर मेन से इंटरव्यू के लिए यहाँ कहा जा रहा है ढाई गुना कैंडिडेट्स को बुलाएंगे। अब हम देख लेते हैं मेन एग्जाम जो है इनका यहाँ पर वो सब्जेक्टिव होगा, उसमें छः पेपर होंगे। तो चलिए हम पूरे पैटर्न को देख लेते हैं किस तरह से इनका क्या सिलेबस है। और ये देख लीजिए आप, criteria for preparation of selection, merit list बनाने के लिए जो क्राइटेरिया है वो ये है। यहाँ पे चालीस परसेंट जो है टोटल इनका जनरल का होना चाहिए, बाकी अदर जो भी है आ, उनका है कैटेगरी वालों का। तो आप ये देख सकते हैं, जो कि इस ये तो मैटर नहीं करता, वो तो फिर आपका एग्जाम जब होगा उस टाइम पे किस तरह का पेपर है, लेवल क्या है, उस तरह से होगा। अब चलिए हम सबसे इंपॉर्टेंट Exam Pattern जो है उसको अच्छे से देख लेते हैं डिटेल में।
Scheme and subject for the preliminary. हाँ देखिए जो प्रिलिमिनरी, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है आपका, वो वहाँ पे दो पेपर होंगे 400 नंबर के, जो कि मैंने आपको बताया पहले ही। और जो इसका सिलेबस होगा जी एस वन और जी एस टू, तो जी एस वन जो है दो घंटे का होगा। और यहाँ सबसे अच्छी बात है कि यहाँ जो है ना आपका ब्रेकअप रहता है, जैसे कि हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, कौन से, आ, किधर से कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आएंगे ये यहाँ पर दिया रहता है। तो आप ये देख लीजिए जो आपका जी एस वन है, this paper will consist of hundred objective type questions, सारे जो है आपके दो नंबर के क्वेश्चंस होंगे, सौ क्वेश्चन होंगे टोटल, जिसमें पंद्रह क्वेश्चंस हिस्ट्री से आएंगे। आप यहाँ देख लीजिए एंशिएंट हिस्ट्री से जो है आपके पाँच क्वेश्चंस, मेडिवल से पाँच और मॉडर्न से पाँच, फिर ज्योग्राफी से दस क्वेश्चंस आएंगे प्री में, और इंडियन पॉलिटी से दस क्वेश्चन आएंगे, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के चार क्वेश्चंस, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से चार क्वेश्चन, और यहाँ पे आप देख, देख सकते हैं इसी तरह इकोनॉमिक्स से दस क्वेश्चन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से पंद्रह क्वेश्चन। तो सारे के सारे यहाँ पर जित किस किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे वो टोटल यहाँ दिया हुआ है। इस तो आप ये देख लीजिए झारखंड स्पेशल से जो है यहाँ पे दस क्वेश्चन आएंगे। तो आपको यहाँ पे एक और अच्छी बात है, झारखंड स्पेशल से आप ये देख लीजिए बस दस क्वेश्चन आएंगे। National and international current event से करंट अफेयर्स के पंद्रह क्वेश्चंस होंगे और जनरल जो मिसलेनियस है उससे पंद्रह क्वेश्चंस होंगे। अब जी एस टू की हम बात करेंगे तो जी एस टू जो है आपका जो दूसरा पेपर वो भी सौ क्वेश्चन होगा और दो घंटे का। और यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर तो ये पूरा झारखंड स्पेसिफिक होगा, जिसमें कि झारखंड का इतिहास, झारखंड आंदोलन, झारखंड की विशिष्ट पहचान, आप ये देख लीजिए सबका यहाँ दिया है दस दस नंबर के झारखंड का लोक साहित्य। तो ये कुछ नहीं, आप एक कोई, कोई भी झारखंड स्पेशल सिंपल सी बुक आएगी जिसको लेके आप ये सब चीज़ को कर सकते हैं। तो ये आपने देख लिया। अब मेन एग्जामिनेशन के लिए हम देख लेते हैं कि किस तरह से है। तो आप ये देखिए टोटल छः पेपर होंगे और यहाँ पे सबसे बड़ी बात है मेन एग्जामिनेशन में आपको मेंस एग्जाम में कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट नहीं लेना है। यहाँ देख सकते हैं आप जो छः पेपर होंगे, जिसमें कि पहला पेपर आपका होगा general Hindi and general English, जिसमें कि दो having two separate sections, general Hindi and general English के आपके पचास पचास यहाँ पर देख सकते हैं, पचास नंबर के होंगे, तीन घंटे का सौ, सौ नंबर का होगा। फिर पेपर टू जो है आपका, इसमें से एक आपको सेलेक्ट करना होगा। ये सारे के सारे जो है लैंग्वेज दिए हुए हैं, इसमें से आपको इंग्लिश लैंग्वेज भी है, हिंदी लैंग्वेज भी है, जो कि डेढ़ सौ नंबर का होगा, ये डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा। और अब हम पढ़ते हैं पेपर थ्री। पेपर थ्री जो है social science having two distinct section, history and geography. यहाँ पर देख लीजिए पेपर थ्री में हिस्ट्री और ज्योग्राफी होगा। पेपर फोर में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन होगा जो कि पॉलिटी। पेपर फाइव आपका Indian economy, globalization and sustainable development. Paper six जो है आपका जनरल साइंस और यहाँ पे इन्वायरमेंट। तो आप ये देख लीजिए टोटल जो है यहाँ पर मेन एग्जामिनेशन आपका साढ़े नौ सौ नंबर का होगा और आप फिर उसके बाद एक सौ नंबर का आपका इंटरव्यू होगा। तो टोटल एग्जाम जो है आपका दस सौ पचास मार्क्स के होंगे। तो आप ये एग्जाम का जो स्कीम है वो समझ गए होंगे किस तरह से है, आपने देख लिया। पेपर वन जो है आपका वो ये, ये यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी का होगा जो कि एक सौ नंबर का होगा।
और ये सिर्फ क्वालिफाइंग होगा। उसके बाद पेपर टू में आपको एक सब्जेक्ट जो है, एक कोई भी लैंग्वेज यहाँ पे लेना है। अब paper three, paper four, paper five, paper six, जिसमें कि आपके सारे वही जो है, यहाँ से आप देख लीजिए स्क्रीनशॉट लेके, वही हिस्ट्री, ज्योग्राफी, बाकी ये सब होंगे। तो ये साढ़े नौ सौ नंबर का है। तो दोस्तों इस तरह से इस वीडियो में मैंने आपको सारी चीज़ें डिटेल में बता दी कि किस तरह से JPSC का क्या स्कीम है, किस तरह से JPSC का Exam Pattern, सिलेबस, आपने सब कुछ देख लिया डिटेल में और सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों इस वीडियो को अब मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और आपको बता दूं कि आपके कोई भी डाउट्स है, कुछ भी आपके मन में है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी आपके सारे डाउट्स दूर करने के। तो इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करती हूँ, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.